नमस्कार आज हम बात करेंगे इतिहास के उस पन्य की जिसके उपर कई तरीके से कई लोगों द्वारा बहुत सारी बाते की जाती हैं कुछ लोग डॉक्टर अम्बेटकर को एक सतही तोर पे देखने की कोशिश करते हैं और उनको दलित समाज का नेता सिद करने की कोशिश करते हैं कुछ लोग केबल उनको समिधान के निर्माता के रूप में समझते हैं कुछ लोग उनको समण जातियों के विरोधी के रूप में समझते हैं कुछ लोग उनको मुस्लिमों का विरोधी समझते हैं कुछ हिंदू जाती का विरोधी समझते हैं इस वीडियो में हम समझेंगे आईए देखते हैं तो देखिए जिस तरीके से उनके साथ भेदभा हो रहा है इस पूरे समाज के अंदर में जब वो बच्चा जन्म लेता है तो जन्म से ही उसके संघर्ष की दास्तान शुरू हो जाती है उनके पताई जी कुछी दिनों में र नंबर पे हैं तो अविएसली जब रिटार्मेंट का पैसा पूरा नहीं होगा और जब इतने सारे बच्चे रहेंगे तो उतना जादे सो विदाएं भी पूरी नहीं होंगी अब उनके सामने समाज में जो जिस कम्यूनिटी से वो बिलॉन करते हैं महार जाती तो उनके साम कर लेते मंदिर में नहीं जा सकते हो इसकूलों में नहीं जा सकते हो किसी भी सारजनिक स्थान पर नहीं जा सकते हो यहां तक कि हमारे वेदों और पुराणों में तो यह लिखा गया है कि अगर शूद्र उस रास्ते से गुजरे तो ढोल बजाता चले तो जब इस तरीके की समाजिक विवस्था है तो वहाँ पे अपने अस्तितों को बचाना बड़ा मुश्किल होता है और इसमें लगभग सभी लोग हार मान लेंगे तो क्या मानसिकता रही होगी डॉक्टर अम्बेटकर की या अपने आप में एक रिसर्च का विशे होना चाहिए एक छोटा बच्चा जब ये तै करता है कि उसको ये बेडियां तोड़नी है इन गुलामी की जंजीरों को तोड़ना है अपने मुकदर को बदलना है अपने समाज के मुकदर को बदलना है तो उसके मन में क्या चल रहा होगा वो अखिर कैसे इस पूरी विवस्था को बदलना चाह रहा हो और कैसे उन्होंने अपनी कलम की ताकत से अपने पूरे समाज की बुनियाद को बदल दिया और केवल समाज के बुनियाद को नहीं बदला पूरे भारत की बुनियाद को बदलने की कोशिश की जो जाती विवस्था का दंश था उसको कम करने की कोशिश की तो डॉक्टर अमबेट कर क्या केवल एक जाती के नेता है मुझे कहते हुए कोई गुरेज नहीं है कि मैं ब्राम्भन हूँ और मेरे आदर्श डॉक्टर अमबेट कर है एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास दुनिया के सभी समिधानों को पढ़ने का अनभा हो एक ऐसा व्यक्ति जिसने दुनिया के सभी धर्म गरंत पढ़ रखे हो हर धर्मों के एक ऐसा व्यक्ति जो कोलंबिया उनिवर्सिटी का सर्व स्रेश्च चछात रहा हो आज तक एक ऐसा व्यक्ति जिसने लंदन स्कूल ओफ एकनोमिक्स की आठ वर्ष की पढ़ाई केवल दो वर्ष तीन महीने में कर ली हो एक ऐसा व्यक्ति जिसने अकेले अपने दम पे समिधान की प्रारूप समिती के लगभग सभी सदस्यों का अनपस्तिती में अकेले ही प्रारूप लिख दिया हो संभौता उस समय का समसे पढ़ा लिखा व्यक्ति जिनके पास 1664 मास्टर्स की डिग्री हो नो भाशाओं के ग्याता हो संस्कृत, पर्शियन, इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन, गुजराती, मराठी सब तो आता है उने 35,000 किताबों का संग्रा है उनके अपने पुस्तकाले राजगीर में या चम्बित कर देता है कि एक व्यक्ति कैसे इतना कुछ कर सकता है अगर उनकी एरिस्टोटल से तुलना की जाए तो बहुत अधिश योक्ति नहीं होगी 32 किताबे लिखते हैं और जिसमें लगवग 10 तो अप्रकाशित रह जाती है उनको वक्त भी कम मिला है लेकिन जिस तरीके के उनके अंदर प्रतिभा है वो दुनिया में वैसा कोई उधारण नहीं दिखता लोग उनको राजनीती के लिए जानते हैं और जबकि उन्होंने सोशलोजी, फिलोसिफी, पॉलिटिकल साइंस, इकनॉमेक्स सबकी पढ़ाई कर रखी है लौँ, हर मामले के विशेशग्य है सोची उनकी मस्तिश की मिधा शक्ति कैसी होगी क्या कमाल के व्यक्ति है और इसलिए वो कहते हैं कि आप खुद के उपर बिलीफ करिये इसलिए तो उनको कलम का बादशा कहा जाता है वो कहते हैं कि आप खुद के उपर बिलीफ करिये जब अपने उपर बिलीफ करोगे तब जाके चीजें घटित होगी वो कहते हैं कि आप पहले एजुकेट हो फिर संगठित हो फिर अपने हग की लड़ाई लड़ो या उल्टा ही है पहले हम संगठित हुई हो जाते हैं और उसके बाद क्या करते हैं धरना प्रदर्शन शुरू कर देते हैं एजुकेशन की तो बात ही नहीं है जितने लोग डॉक्टर अमबेटकर के नाम का प्रियोग करते हैं क्या वो ये बता सकते हैं कि अमबेटकर जी की विचारधारा क्य जीवन, बहुत बड़ा हो या ना हो, जीवन महान होना चाहिए, जीवन समाज के लिए उपयोगी होना चाहिए, समाज को बदलने का अगर आपके अंदर भूता है, तो जीवन आपके लिए उपयोगी है, आज कल के जैसा नहीं, आज हम एक नौकरी की तैरी करते हैं, कुछ प सेलेक्शन वाला शेयर करते रहेंगे बहुत सारे आईयस अधिकारी हैं बहुत सारे ऐसे आफिसर्स हैं जो 20-20 साल तक वही पेपर की कटिंग की फ़ला समय में सेलेक्ट हुए थे और नॉस्टालिजिक हुए रहते हैं क्या ये महांता है कि जो आपको काम दिया गया है वो महांता है अगर इस हिसाब से डॉक्टर अमबेटकर शेयर करना शुरू करते तब तो वो खता भी नहीं होता सोशल मीडिया अगर होती उस समय तो तो इस बात को समझेए कि उपलब्धी सतच चलने वाली प्रक्रिया है कोई एक प्रक्रिया नहीं है कि उमर के एक दौर में आपने उपलब्धी हरजित कर लिया और उसी के उपर पूरा जीवन खीच लिया तो अगर अपने पैरों पे खड़ा होंगे और अपने अधिकारों के लिए संगर्ष करेंगे तो वो चीज़ें हमें मिलेंगी कोई भी ताकत उस संगर्ष को रोक नहीं सकती है और ये एक दम बात सही है उन्होंने करके दिखाया आप कलपना करिए कि एक बच्चा जब इसकूल में जाता है उसकी कितनी आप एक्षाएं होती है जब समाज में कदम रखता है उसकी कितनी आप एक्षाएं होती है जब हम लोग छोटे थे तो हम समाज से क्या आप एक्षा करते थे बता नहीं आपको याद हो याद हो याद हो गई मुझे याद है कि समाज में जब लोग मुझे चॉकलेट देते थे टॉफी देते थे, दुलार करते थे, प्यार करते थे तो बड़ा अच्छा लगता था इस स्कूलों में आप इच्छा होती थी कि सिच्छक हमें मान सम्भान दे हमें इज़त दे, हमें चीज़ें पूछने पर बताएं आप जरा कलपना करिए कि एक बच्चा स्कूल जाता है समाज से तो पहले ही बहिस्कृत है सारजनी का स्थान से लेके निजी जीवन तक और जब इस पूल जाता है तो सिच्छक भी उसका बहिस्कार कर देता है प्रश्ण पूछने पर बताय नहीं जाते बच्चे को अलग बैठाय जाता है पानी तक पीने की विवस्था नहीं है कोई बच्चा उससे बात नहीं करता जब वो उच्च सिच्छा प्राप्त करके कोलंबिया इनुवर्सिटी से हो लंदन स्कूल अफ एकनोमिक से वापस भारत आते हैं बच्चे विरोध करना शुरू कर देते हैं उनको जान बुच के चुनाव में हराने की साजिशे होती है तो जब ये सब चीजें घट रही है और उस बीच में अंकेले अंगत के जैसा पाउट टिकाना ये कितनी महा मानव होने की प्रवित्ती धर्शाता है डॉक्टर अंबेटकर की कमाल के व्यक्ति है तो इसलिए जब वो अगर आप उनके पूरे व्यक्तित को देखें तो वो एक तरीके से वो बहुत कमाल का है मल्टी डैमेंशनल है वो कभी भी लॉव मिनिस्टर नहीं बनना चाहते थे हम उनको बड़ा कम फ्रेम करके देखते हैं हम सोचते हैं केवल समिधान के निर्माता है और काम खत्म ये जो रिजर्ब बैंक बना ये उन्हीं की देन है उन्होंने एक बुक लिखी जिसका नाम था प्रॉब्लम ओफ रुपीज एंड इस सॉल्यूशन ऐसे करके वो पुस्तक थी उसी को पर रिजर्ब बैंक की स्थापना हुई उन्होंने पूरा इंफलेशन की बात लिखी अर्थिक निकायों की बात लिखी वो फिनेंस मिनिस्टर बनना चाहते थे वित्र मंत्री बनना चाहते थे लेकिन उनको लॉव मिनिस्टर का काम दिया गया अधुद व्यक्ति हैं वो अधुद जिसकी आप कलपना नहीं कर सकते अब जब एक बच्चा ये सोचता है कि आज की डेट में हम जब एक ऐसे समाज में जी रहे हैं जहां हम अब कुछ भी एक्स्प्रेस कर सके आज हम कुछ भी बोल पाते हैं आज कुछ भी कह पाते हैं जो मौलिक अधिकार है समिधान के अंदर में अनुचे 14 से लेकर अनुचे 19 जो बेसिक रूप से दिखाई देता है कि कानून का अधिकार वो जो समानता का अधिकार सरकारी नौकरियों में बराबरी का हक अस्प्रिशता का विरोध उपाधियों का अंत विचार और अगव्यक्ति के स्वतंतर ताइस थरी की जो स्वतंताय दिखती है ये डॉक्टर अमबेटकर की ही देन है डॉक्टर अमबेटकर के मन में कलुशित भावना नहीं है जिस समाज ने उनके साथ बहुत जादे भेदभाव किया उस समाज के लिए भी वो सोचते हैं वो सुब के लिए बराबरी का हाग देते हैं समिधान में चाहते हैं तो उनके पास option था कुछ ऐसे प्रावधान करते हैं जिससे की समाज का जो एक ऐसा तबका है वो दूर रह जाता लेकिन वो समाज को बराबरी के स्थान पे लाना चाहते हैं तो ये डॉक्टर हम बेटकर के स्थती दिखाई दती है वो समाज के उस तबके को जो कभी सारजनिक स्थानों को यूज नहीं कर पाता था जो स्कूलों में जाने से वंचित था जो पेजल जिसको प्राप्त नहीं था समाज में जिसके साथ खान पान नहीं होता था उस समाज को बराबरी का दर्जा दिलाना चाहते हैं एक समय था जब लिख दिया जाता था कि दलितों का प्रवेश वरजीत है हम अंग्रेजों को कहते हैं कि अंग्रेजों ने लिख दिया कि भारतियों का प्रविश वर्जीत है तो क्या उसके पहले हमने नहीं लिखा हमने भी तो लिखा कि दलतों का प्रविश वर्जीत है मनुस्पृति को इसलिए तो डॉक्टर अंबिट करने जलाया हलाकि मनुस्पृति एक बिस्तृत दस्तावेज है लेकिन वो ये बाते उनको भी पता थी वो तो कही रहे थे कि मनुस्पृति में जला रहा हूँ ये बड़ा ही दुखत घटना है ये लेकिन मुझे करना पड़ेगा क्योंकि जो भी प्रतीक है उनको जलना पड़ेगा ये प्रतीक भस्न होंगे और तक जाके समाज को स्वधनता मिलेगी ऐसे किसी भी वेद पुराण ऐसे किसी भी धर्म गरन्त है किसी भी धार्म कर्म कान्ड का में विरोध करता हूँ जो समाज में एक जाती को दूसरे से अलग कर दे और बिल्कुल सही बात है तो अब आप देखेंगे कि जिस तरीके की संरचना उन्होंने की कि अध्यन पे बल देना और पठन पाठन को बढ़ावा देना ये उनकी अपनी मौलिक सोच है कहते थे ना कि शिक्षा वो शेरनी का दूध है जो पिएगा वो दहाड़ेगा बात सही है आपकी तरकिता विक्सित हो जाएगी आप तर्क करने लगेंगे आप सवाल करेंगे आप अपनी परिस्थितियों को स्विकार नहीं करेंगे आपके अंदर लड़ने का माद्दा जन्म ले लेगा इश्वर क्या है वही तो इश्वर है ना जिस दिन आपके अंदर तर्क की बावना जन्म ले गई जिस दिन आपको ये मान बैठ है कि मैं अपनी परिस्थितियों समझाता नहीं करूंगा मैं इससे निकल के आऊंगा वो तो गया इश्वर का जन्म आपके अंदर यही तो तर्किता है तो डॉक्टर अंबेटकर कहते हैं कि पढ़ो जब वो राजनितिक ब्यवस्था की बात करते हैं तो कहते हैं कि एक मजबूत केंद्री सरकार होनी चाहिए निताओं के दभाव में आजए लेकिन डिमोकरीसी में ऐसा नहों कि बहुमत का ही सिंडरॉम आजाए ऐसा नहों कि बहुमत अल्पमत का अदिकारों को धबा दे इसलिए जो अल्पसंख्यक लोग है जहें दलित हो जहें मुसलिम हो जहें जो भी अलपसंख्यक जातिया हो उनको बराबरी का हक मिले गांधी जी से उनका इसी बात को लेके तो विरोध हो जाता था वो कहते थे कि आपने मुसलिमों और सिखों के ओपर तो कोई जब प्रथक निरवाचन मिला तो आपने कोई विर करने लगे मैं आपको निता नहीं मानता मैं आपको यूग पुरुष नहीं मानता गांधी जैसे लोग आते हैं और इतिहास में अपना काम करके चले जाते हैं अब इसमें मत गतिरोध हो सकता है हर व्यक्ति के अपनी अलग सोच होती है तेकिन वो गांधी से नाराज रहते ले थे और कहते थी हर्जण आपने कहा क्योँ नहीं कॉंग्रेस socio सदस्था के लिए आपने कह दिया जोब्यक्ति ने जाती व्यवस्ता के विरोध किया वही बनेगा कॉंग्रेस का सदस्थिर हमने हर्जन क्योड हैं चाहते तो जाती व्यवस्त्ह और वन आखिर कोलंबिया युनिवर्सिटी ने उनको उनकी प्रतिमा क्यों लगाई है उनके उनके कित्पुस्थप को अपनी सेलेबस में क्यों समलित किया है लंदन स्कूल आफ एकोनोमिक्स ने क्यों उनकी प्रतिमा लगा रखिये कुछ तो बात होगी इनकी लोग कहते हैं कि देश में तानाशाही आ जाएगी और जो राजनतिक दल है जब बहुमत पालेंगे भयंकर प्रचंड बहुमत पालेंगे पून बहुमत हो जाएगा 400 सीटे आ जाएगी तो समिधान बदलतेंगे अब ये जो आप अभी ये देख रहे हैं कि ये भारत के प्रधान मंतरी हैं मानिये नरेंद्र मोदी जी और ये कई बार इनकी आपने देखा होगा कि बाबा साहब अमबेटकर के सामने हाज जोड़के वो खड़े हैं क्या दर्शाता है ये ये दर्शाता है कि जिसने समिधान लिखा बाबा साहब अमबेटकर वो इस तरीके का समिधान है कि वो तनाशाहियों को जन्म ही नहीं होने देगा जब जब जन्ता आएगी तो लोगों को सिंगासन खाली करना पड़ेगा इस देश की जन्ता ने कितने लोगों को उखाल के फेका है अंग्रेजों को उखाल के फेका देश में कितनी कितनी आंदोलन हुए तो आपको लगता है कि देश में तानाशाहिए आएगी बेकार की इस देश में कभी ताना चाहिए नहीं आने वाली है उसके पहले जनता उखाण के फेक देगी और इसका अधिकार समिधान देता है सरकार चुनने का अधिकार तभी तो ये बड़े-बड़े नेता गेर गड़ाते रहते हैं अगर ये सम्मिधान का अधिकार ना होता, तो ये ब्रस्ट नेता हमें जीने न देते, ये ब्रस्ट नेता अपने कारियों को सटीक अंजाम न देते, पांच साल में गायब हो जाते, Ambedkar सहाब कहते तो हैं कि भारत में एक समस्या है, हम चमतकारी नेताओं को जिसको करिश्में लीडर्स कहतें, उनके पीछे-पीछे भागते रहते हैं। कभी हमको महत्मागादी चाहिए, कभी नहरु चाहिए, कभी ů मोधी जी चाहिए और उसके बाद राहूल गादी चाहिए, फिर केज़रीवाल चाहिए, फिर कोई न कोई चाहिए., shots, shot, shot तो charismatic leaders के पीछे भागना बंद करें और अपने विकास के उपर ध्यान दे अपने सरवांगिण विकास के उपर ध्यान दे पठन पाठन पे ध्यान दे अपने skill को बढ़ाएं जिस दिन ये बाते हम करने में सफल हो गए उस दिन अपने आप भारत का विकास हो जाएगा ये जाती विवस्था की बेडियां टूट जाएगी लोग कहते हैं कि जाती विवस्था नहीं टूटेगी बिल्कुल टूटेगी आप महानगरों में जाएगे किसी से पूछिए न मेट्रो मुंबई मेट्रो में चले जाएग वही व्यक्ति जो महानगरों में हर जाती हर धर्म के लोग के साथ रह रहा है काम कर रहा है खाप पी रहा है उट वैठ रहा है शादी कर रहा है लिविन में रह रहा है और गाउं आते ही वही व्यक्ति जाती का सबसे बड़ा पुरोधा हो जाता है इसा क्यों है इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे समाज अधुनिक्ता की और बढ़ता जाएगा तो उसकी सोच भी आधुनिक्ती जाएगी Metropolitan Culture जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे जाती विवस्ता का ध्वंस भी खत्म हो जाएगा वैसा नहीं कि मेट्रोपॉलिटन कल्चर हर मामले में बेकार है और हर मामले में सही है और गाउं का कल्चर हर मामले में बेकार है हर गाउं हो चाहर हो हर जगह की कुछ अच्छी बाते हैं कुछ खराब बाते हैं तो अगर हम अच्छी बातों को देखे तो मेट्रोपॉलिटन कल्चर की ये बाते हैं अन्यमामले है जैसे परियावरन प्रदूशन है भागंभाग के जिंदगी है इस्ट्रेस है ये सब गाउं में नहीं है तो ये अच्छी बाते हैं तो हमें उस बैलेंस को करना पड़ेगा तो डॉक्टर अमबेटकर कहते हैं कि इन नेताओं के चंगूल से बचिये अगर आप कैरिश्मेटिक लीडर्स के चंगूल से नहीं बचेंगे तो कहीं हिटलर जन्म ले लेगा कहीं नाजिवाद बढ़ जाएगा कहीं फासिवाद बढ़ जाएगा कहीं मुजणनी जन्म ले लेगा तो इसका पीछा करना छोड़िए और अपने आत्मविकास कियो और आत्मवलोकन करिए ये डॉक्टर अमबेटकर का कथन है डॉक्टर अमबेटकर जिस तरीके के व्यक्ति हैं उनके अंदर जो टैलेंट है वो लेखनी में दिख रहा है उनकी पुस्थक हूवर शुद्राज में वो लिखते हैं कि शुद्र कहां से थे कौन से थे मैक्समूलर के थियोरी को वो नकार देते हैं मैक्समूलर कहता है जर्मनी का एक विचारक है वो कहता है कि Aryans जो है बाहर से आया थे West Asia से Central Europe से आया थे अलग अलग थिरीज है तो इस थिरी को न कर देता है कि Arya बाहर से आया है हम बेटकर साहब कहते हैं कि Arya बाहर से नहीं आया है सब यहीं की विवस्था है पहले शूद्र कौन लोग थे शत्री थे लेकिन जब उनकी समाज में इस्तती बढ़ने लगी तो ब्रामणों ने एक शाजिस की और समाज में उनकी स्तती गिरा दी और उनको शुरू का दरजा दे दिया अपनी पुस्थक एनिहिलेशन आफ कास्ट में वो इस पस्ट रूप से गांदी जी का विरोध करते हैं और कहते हैं कि गांदी गोल गोल बाते कर रहे हैं वो वर्ण विवस्था के नाम पे जाती विवस्था कोई लाना चाहते हैं उस पस्ट विरोध करते हैं कि आगर इस जाती विवस्था का अंत करना है कोई भी व्यक्ति अगर उच्वर्ग में पैदा हो गया है तो क्यों छोड़ेगा उसको इसका अंत करना पड़ेगा जब तक इसका समूल नाश नहीं होगा इसके प्रतीकों का नाश नहीं होगा समयदानिक व्यवस्ता नहीं होगी कानूनी व्यवस्ता नहीं होगी तब तक य उपर वो किताबे लिखते हैं वो हिंदुईजम के उपर किताबे लिखते हैं तो उनकी जो IQ जिसे हम कहते हैं intelligent quotient वो कमाल का है बहुमुखी प्रतिभाय actual में ये है यहाँ direction में उनकी सोच उतनी उन्नत है उन्होंने संगठन के उपर भी महत्व दिया उन्होंने पत्रकारिता को भी महत्व दिया उन्होंने 1920 में मूक नायक नामका सापताहिक पत्र निकाला और 1930 में जनता नामका सापताहिक पत्र निकाला 1923 में बहुष्कृत हित कारणी सभा निकाली एक सभा बनाई जिसमें कि ऐसे लोग होंगे और पहली बार दलितों के लिए ये एक संगठित आंदोलन था 1923 में उन्होंने मनुस्मृति जलाई और इस बात की सूचना दे दी कि आप हमारा समाज इस तरीके के किसी भी प्रतीक को जिवित नहीं रहने देगा न शकर देगा डॉक्तर अमबिटकर कहते थे कि मैं अपनी जीवन में मेरे तीन मार गदर शक रहे हैं जो तिबा फूले जो पहली बार दलित आंदोलन को आगे ले जाने का कारी करते हैं तो महात्मा फूले, महात्मा बुद्ध और संत कबीर बहुत धर्म को वो क्यों इतना महत्मा देते हैं वो कहते हैं कि एक मात्र धर्म है जो करुणा के उपर आधारित है जो प्रग्या के उपर आधारित है, बुद्धी जनित है एक मात्र धर्म है जो लोगों समानता का अधिकार देता है और अगर स्वतंता समानता भ्रात्रत्व अगर ये लोकतंतर के आधार बनेंगे तो जाके देश मजबूत बनेगा ऐसा लोकतंतर फेल हो जाएगा जो लोगों की समाजी कार्थी के हैसियत को न बदले एक वोट एक व्यक्तिक आधिकार लेके करोगे क्या समाज तो नहीं बद जाएगा ये लोग तंत्र फेल हो जाएगा क्यों क्योंकि इसमें साजिश करता हो गये हैं लोग चाही नहीं रहें कि समाज बदले फिर से वही जाती-पाती चल रहे हैं इसलिए तो पांच लाग क्यास-पास लोग को लेकर उन्होंने धर्म परिवर्तन कर लिया वो भी एक त कोई हुआ ही नहीं तो डॉक्टर अम्बेटकर कोई एक जाती के विवस्था से नहीं जुड़े हुए हैं कोई एक दलितनेता नहीं है डॉक्टर अम्बेटकर जैसा कि पोर्टर ही किया जाता है जैसा कि दिखाने के कोशिश की जाती है डॉक्टर अम्बेटकर हम सब के रूप लगाये जाते हैं कि उन्होंने तीनों गोल में सम्मिलनों में अंग्रेजों के पिट्ठू के रूप में भाग लिया उन्होंने साइमन कमिशन के प्रतनिधी के रूप में भाग लिया उन्होंने Quit India Movement का विरोध किया उन्होंने गांधी जी के अंदोलन का विरोध किया उन्होंने देश की आजादी का विरोध किया इसलिए वो देश विरोधी थे अरे भाई, उनका सपस्ट मत था कि देश में आजादी हो भी जाएगी तो जो बहुत संक्या का अबादी है उसकी इस्तिती तो नहीं सुदरेगी जो दलित है वो दलित ही रहेगा जो महिला है जिसको कोई अधिकार नहीं है उसकी हालत तो नहीं सुदरेगी सोशन तो होता ही रहेगा इसलिए वो कहते हैं और जब देश आजाद हुआ तो उन्होंने इस दलित और महिला समाज के उपर खासे द्यान दिया वो ये जो आप maternity benefit देखते हो मातरे तो आवकाश देखते हो कारी करने के घंटे देखते हो महिलाओं को समान कारी के लिए समान वेतन देखते हो कारी की उची दशा देखते हो ये सब डॉक्टर अमबेटकर की देन है ये सारा कुछ डॉक्टर अमबेटकर की देन है ये उन्हीं के विचार है तो ऐसे हैं डॉक्टर अमबेटकर वो राश्च के लिए एक धरोहर है 1990 में जाके उनको भारत रत्न दिया गया कितना अजीब सी बात है भारत रत्न देखे आप अमबेटकर जी को सम्मानित नहीं कर रहे हो बलकि अमबेटकर जी को अगर भारत रत्न मिला तो भारत रत्न सम्मानित हुआ ऐसे व्यक्ति के जो ऐसा महामाना हो उसको कौन सा भारत रतने की क्या जरूरत है कुछ लोग कहते हैं कि उनके जीवित होते हुए ना मिला ना मिले क्या फर्क पड़ जाएगा डॉक्टर अमबेटकर वो विचार है जो पहले भी थे आज भी हैं और कल भी रहेंगे जब तक समाज में असमानता रहेगी जब तक लोगों को नीचे नजरों से देखा जाएगा जब तक लोगों को भेदभाव किया जाएगा जब तक लोगों की वास्तविक आहमियत नहीं समझी जाएगी योगेता को महत तो नहीं दिया जाएगा इस तरी पुरुष में भेद किया जाएगा एक जाती दूसरे जाती के साथ घुलने मिलने में असाज मैसूस करेगी तब तब डॉक्टर अंबेटकर के विचार प्रासंगिक हो जाएंगे डॉक्टर अंबेटकर जैसे लोग कभी मृत्य को प्राप्त नहीं होते डॉक्टर अंबेटकर एक विचार है एक क्रांती है एक यूग परिवर्तनकारी धारा है एक सुनमी है जो हमेशा बहती रहेगी हमेशा चलती रहेगी जब तक ये देश रहेगा तो ये हैं हमारे डॉक्टर अंबेटकर हर मुद्दे के उपर लंबे लंबे व्यक्यान दिये जा सकते हैं और इसको हम continue रखेंगे बीच बीच में specific उन्होंने कौन कौन से विचार रखेंगे उसको हम बताते रहेंगे और भी ऐसे मुद्दो की बात करते रहेंगे आप बताईएगा और कौन से मुद्दो पे हम discuss करें और बताईएगा ये लेक्चर कैसा लगा ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताईएगा जरूर धन्यवाद नमस्कार